Hello all and welcome back again in past year question discussion. So हम लोग देख रहे थे 2018 का पेपर और इस 2018 के पेपर में Paper2 complete हम लोगों ने कर लिया है लास्ट क्लास में, और अभी हम लोग शुरू करेंगे Paper2 का डिस्कशन। और इसमें हम लोग ऑब्वियसली सेक्शन नंबर ए को कवर करेंगे और फिर सेक्शन नंबर बी को कवर करेंगे जो हमारा नेक्स्ट क्लास होगा। तो फटाफट शुरू करते हैं, क्वेश्चंस को देखते हैं कि क्या क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, देखिए फर्स्ट का जो क्वेश्चन ए होता है वहाँ पर आपको लोकेशंस देखनी होती हैं और उस लोकेशन के बारे में 30 वर्ड और उसकी लोकेशन देखनी होती है। तो देखिए वो काफ़ी मैकेनिकल चीज़ें हैं, you just have to Google it and if you do not know it then you have to Google it and learn a bit about it the location, और उसके बारे में देख लीजिएगा क्या लोकेशन एंड ऑल that. कुछ वीडियोस हम लोगों ने पब्लिश की हुई हैं तो उसको भी आप जाके देख सकते हैं मैप मेकिंग क्लासेस के नाम से। अदरवाइज़ uh, ये एक ऐसा सेक्शन होता है जहाँ पर 10 में से out of 10 6 to 7 locations आपको आती होंगी और बाकी नहीं ही आती हैं, या फिर बहुत लकीएस्ट होंगे आप तो 7 टू 8 लोकेशंस आपको आती होंगी। अदरवाइज़, अ, इसमें बहुत ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत भी नहीं होती है क्योंकि ज़्यादा कुछ खास होता नहीं है। So, uh, all the locations carry two, two marks. तो यहाँ पर देखिए कुछ मार्क्स लूज़ होते हैं और उसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान भी नहीं होना चाहिए कि मेरे कुछ मार्क्स लूज़ हो रहे हैं। सो एटलीस्ट आप अपने पेपर में ये मान के चलिए कि 8 टू 10 मार्क्स आपके लूज़ होने ही होने होते हैं। So that is the thing, इसको बहुत ज़्यादा केयर नहीं करनी चाहिए, this is not the smartness here. Question number 2 पे आते हैं। यहाँ पर है कि explain the unusual intensity of dust storm, thunderstorm across India in the pre monsoon period of year 2018। तो ईयर को हटा देते हैं फिलहाल। क्वेश्चन ये है, क्या डस्ट स्टॉर्म आता है? बिल्कुल आता है। क्या थंडरस्टॉर्म आता है? बिल्कुल आता है। But the question is not asking about the dust storm and thunderstorm. यहाँ पर ये बोलता है कि इंक्रीज्ड इंटेंसिटी है, तो ये जो इंटेंसिटी है वो इंक्रीज हो रही है, यानी कि जो चीज़ पहले जैसा था वैसा नहीं है। That means this is a climate change. तो ये जो क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट है वही आपको बताना है across India in the pre monsoon. तो प्री मानसून तो कहने की बस बात है, क्योंकि ये डस्ट स्टॉर्म एक तरीके से लू आप बोल सकते हैं, थंडर स्टॉर्म एक तरीके से आप बोल सकते हैं, uh, you can say cyclonic activities एक तरीके की, लेकिन एग्जैक्टली ये साइक्लोनिक नहीं होगा because cyclone thunderstorm में काफ़ी डिफरेंस होता है। For just for the understanding and, uh, keeping the question as simple as it can be, हम लोग इस तरीके से देख सकते हैं इसे। तो अब यहाँ पर क्या स्ट्रक्चर होगा, देखिए क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन है। स्ट्रक्चर सिंपली आप ये लिख सकते हैं कि एक नॉर्मल क्लाइमेट कैसा होता है, तो नॉर्मल क्लाइमेट से आप शुरू कर सकते हैं। फिर उसके बाद से आप बता सकते हैं एक फ्लो चार्ट के माध्यम से कि आखिर में what are the problems in the climate. अब जैसे कि कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में आपको जस्ट एक आइडिया दे देता हूँ कि आप इस चीज़ को लिख सकें। जैसे कि एक तरीके से urbanisation is a reason, heat wave is a reason, ठीक है, increased, this is increased insolation because of, because of global warming, ये भी एक तरीके का रीज़न ही हो जाता है। डेजर्टिफिकेशन, इस डेजर्टिफिकेशन के कारण से भी हमें dust storm and all that ये देखने को मिल रही है। एंड ओवरऑल एक सिंपल सेंस में कि क्लाइमेट चेंज। तो ये कुछ फैक्टर्स होंगे जिनके बेसिस पे आप अपने इस पॉइंट को लिख सकते हैं। तो दिस इज द थिंग, और इन्हीं के बेसिस पे आप बता सकते हैं। अच्छा, एक और पॉइंट यहाँ पर एल नीनो का भी आप लिख सकते हैं कि किस तरीके से, अ, सब्सिडेंस ऑफ द एयर हो रहा है, जिसके कारण से यहाँ पर ड्रॉट एरिया बन जा रहा है। ये सारे फैक्टर्स होंगे, इन सारे फैक्टर को आपको दो-दो लाइन में एक्सप्लेन कर देना है। एक्सप्लेन करने के बाद में आप चीज़ों को बस अल्टीमेटली कंक्लूड कर दीजिए कि how this is the unusual intensity and it is increasing, कैसे ये इंक्रीज कर रही है, उन चीज़ों के बारे में आप बता देंगे। So that's all for this question. Ultimately आप इसको कंक्लूड कर सकते हैं कोई ना कोई एक सजेशन दे करके। सो कोई ना कोई एक सजेशन दे दीजिए और बस आपका काम हो गया खत्म। So that's all for this question. Next question है आपका कि why setting up of water management board is a controversial issue in India. अब देखिए क्वेश्चन आपको देखेंगे तो पहले तो आपको हो सकता है ना समझ में आए, लेकिन अगर 2018 का पेपर अगर आप दे रहे होते तो आपको क्वेश्चन बहुत ही सिंपल लगता, तुरंत समझ में आ जाता, क्योंकि this is a Kaveri issue. ये जो है वो कावेरी इशू पे बनाया गया था। अब आपको पता है कि कावेरी इशू मतलब जो रिवर वाटर डिस्ट्रीब्यूशन है अमंग द फोर स्टेट्स, अब फोर स्टेट का मतलब इसमें यूटी भी इंक्लूडेड है, फोर स्टेट्स एंड यूटी एक तरीके से। तो इसके डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के अल्टीमेटली एक वाटर मैनेजमेंट बोर्ड बनाने की बात कही जा रही है। तो यही है वो वाटर मैनेजमेंट बोर्ड। तो अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे क्या, क्योंकि कहीं पर भी क्वेश्चन में ना तो कावेरी इशू के बारे में बात कर रहा है, ना ही रिवर इंटरलिंकिंग के बारे में बात कर रहा है। The only thing that is the context, that is the key point of this question is the water management board and controversial issue, बस यही चीज़ें हैं। तो आप जब भी इंट्रोडक्शन में लिखेंगे तो इंट्रोडक्शन में आप कहीं पर भी इस कावेरी का मेंशन नहीं करिएगा, अदरवाइज द क्वेश्चन जितना ब्रॉड है उतना ही नैरो डिस्कशन आपने कर दिया है। So that is not actually required in this question. आप यहाँ पर इंट्रोडक्शन में बताइएगा कि आखिर में इस वाटर मैनेजमेंट बोर्ड का फंक्शन क्या होता है, और जब इस फंक्शन के बारे में आप बताएंगे तो आपको एक चीज़ एक्सप्लेन करनी होगी, रिवर इंटरलिंकिंग या फिर river water, this is river water sharing.
क्लियर? सो इस तरीके से स्टेट इशू बना दीजिएगा और फिर आपस में शेयरिंग दिखा दीजिएगा, inter water sharing that is the central issue, और यहाँ पर ये स्टेट इशू होता है, मतलब स्टेट लिस्ट में आती है। तो ये आपने बता दिया। अब आप बता देंगे वाटर मैनेजमेंट बोर्ड के साथ में इश्यू क्या है। अब इसी को, इस इश्यू को जब आप डिस्कस करेंगे तब ऑब्वियसली आप अलग-अलग केस स्टडीज़ के माध्यम से चीज़ों को ले आ सकते हैं। जैसे एक स्टडी आप जो है कावेरी के बारे में भी लिख सकते हैं और अल्टीमेटली ये एक्सप्लेन हो जाएगा। बाकी जो मेन इश्यूज़ हैं कि इसमें अलग अलग, जैसे जो स्टेट्स होते हैं उनकी सहमति नहीं बन पाती है, जब डिस्ट्रीब्यूशन होती है तो वहाँ पर हमें कॉन्क्रीट रिजल्ट निकल के नहीं आ पाते हैं। फेडरलिज्म होने के कारण से जो आपस में इश्यूज, आपस में जो एक कोऑर्डिनेशन की भावना होती है वो नहीं आ पाती। तो ये सब चीज़ें आप बेसिकली यहाँ पर लिख सकते हैं। All these things are political issues, ये सब एक तरीके से पॉलिटिकल इश्यूज में आ जाएंगे। जो मेन चीज़ है, जो मेन geography है, वो आप यहीं पर आप दिखा सकते हैं, ऊपर में रिवर वाटर शेयरिंग के हिसाब से और यहाँ पर केस स्टडीज़ के माध्यम से। अब केस स्टडी ज़रूरी नहीं है कि आप कावेरी ही सिर्फ लें, बहुत सारी हैं, जैसे महादाई रिवर को लेकर के इशू है महाराष्ट्र और गोवा के बीच में और कर्नाटक के बीच में। उसी तरीके से सतलज रिवर को लेकर के इशू है पंजाब और हरियाणा में। तो इन सारे केस स्टडीज़ को ले आकर के आप लिख सकते हैं and explain the reason, explain the issue of water sharing and why does water need to be shared. इन सब चीज़ों के बारे में आप जब बताएंगे तो आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन जो मेन क्वेश्चन जो है वो फोकस है वो इस पॉलिटिकल इशू को लेकर के है, तो आप यहाँ पर geography जितनी लिख सकते हैं वो एक इनडायरेक्ट फॉर्मेट में ही केवल लिख सकते हैं। That is what actually required in this question. तो इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे जहाँ पर आप डिस्टर्ब हो सकते हैं कि यहाँ पर geography क्या है। तो geography देखिए कई जगहों पर डायरेक्टली लिखना नहीं पॉसिबल हो पाता है, वहाँ पर आपको इनडायरेक्टली लिखना होगा, जैसे केस स्टडीज़ के माध्यम से या फिर जस्टिफिकेशन के तौर पे, या जब भी आप इशू बताइए वहाँ पर थोड़ा सा geography को पुश कर दीजिए। सो, इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप लिख सकते हैं, इजीली हैंडल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। This is the question number D का पार्ट आ गया। Keeping the recent development in view, how can energy crisis of India be circumvented by harnessing non conventional energy source. अब यहाँ पर देखिए नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स के बारे में बात करना है। दिस देखिए कई लोग को ये डाउट होता है कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स जो होते हैं वो नॉन कन्वेंशनल होते हैं। No, this is not the thing. Renewable non renewable अलग चीज़ होती है, कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल अलग चीज़ होती है। जैसे कि कन्वेंश-, नॉन कन्वेंशनल सोर्स जनरली लोग रिन्यूएबल को ले लेते हैं। नो, नॉन कन्वेंशनल न्यूक्लियर है, लेकिन न्यूक्लियर This is not renewable source है, ठीक है। अब जैसे सोलर है तो सही बात है, सोलर को आप रिन्यू कर सकते हैं, विंड है, विंड को भी आप रिन्यू कर सकते हैं, टाइडल है, टाइडल को भी रिन्यू कर सकते हैं, हाइडल पावर प्रोजेक्ट है, एच ई पीज हैं, इनको भी आप रिन्यू कर सकते हैं। तो इनसे जो कर सकते हैं बट न्यूक्लियर को नहीं कर सकते हैं। So you can not generalise that non conventional sources are renewable sources. ऐसा मोस्ट ऑफ द केसेस में मिल जाएगा, but this is not the, you can say कि जनरल स्टेटमेंट, ये कोई इसे नहीं कह सकते हैं आप। मेन क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन का क्या है, स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए। Question itself is a structure. क्या है देखिए, रिसेंट डेवलपमेंट आपको बतानी है, यानी कि रिसेंट डेवलपमेंट में कुछ कुछ चीज़ों के बारे में आप बता सकते हैं। जैसे एक तरीके से, अ, जो नेशनल सोलर मिशन वगैरह बनाया गया है, this is national solar mission, या फिर इंडिया ने जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाया उसके बारे में आप बता सकते हैं, या फिर इंडिया ने जो रिन्यूएबल सोर्सेस के लिए एक तरीके से जो टारगेट रखा हुआ है 175 गीगावाट का, उसके बारे में आप बता सकते हैं। This is the, uh, recent, uh, development. इसके अलावा कुसुम स्कीम के बारे में आप बता सकते हैं, this is also a type of renewable scheme. इसके अलावा जो भी ऑटोमोबाइल सेक्टर वगैरह में किया गया है, बी एस सिक्स वगैरह, ये भी आप लिखना चाहे लिख सकते हैं, but this is not, uh, required one, ठीक है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में भी आप बता सकते हैं। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ये सब भी क्या एक तरीके की डेवलपमेंट ही है। अब देखिए इन डेवलपमेंट का यूज़ कैसे करना है। So we have, uh, lot of developments in our hand now. Energy crisis of India, तो आपको क्या है, एनर्जी क्राइसिस आपको थोड़ी दिखानी होगी कि we do not have, uh, sufficient energy sources of, uh, obviously conventional sources, और जो नॉन कन्वेंशनल हैं या फिर नॉन रिन्यूएबल रिन्यूएबल जो भी सोर्सेज हैं, um, हमारी टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं है, and that is why we may face some vulnerability in the near future because of this energy crisis. So इस क्राइसिस को आप दिखाएँगे ऑब्वियसली स्टैट्स के माध्यम से ही आप दिखा सकते हैं, कुछ ना कुछ आपको डेटा दिखाना पड़ेगा, और डेटा आप ये दिखा सकते हैं कि we have stored, uh, energy resource for next 90 days, but, uh, 90 days में जो स्टोरेज हम लोग कर पाते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि वो 90 डे तक ही चल पाए, हो सकता है कि वो, uh, डिपेंड करती है कि ट्रांसपोर्ट एक्टिविटी कैसी हो रही है, but it may, uh, long last at max for 90 days. तो ये कहीं से भी सस्टेनेबल तरीका नहीं होता, and that is why we need to again, uh, shift our, uh, energy dependency on, uh, import, और वहाँ से हमें जो होता है एक, uh, हमें सेल्फ सफिशिएंसी लेकर के आनी पड़ेगी। इन सब चीज़ों के बारे में आप सिंपली बता सकते हैं एनर्जी क्राइसिस को दिखाते हुए। आगे circumventing harnessing non conventional energy source, अब आप बता दीजिए कि प्रॉस्पेक्ट्स क्या-क्या हैं, what are the prospects of non conventional energy source. तो इस नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स का प्रॉस्पेक्ट बता देंगे, यानी फ्यूचर बता देंगे, यानी ये बता सकते हैं कि this is the solution for this crisis, और यही चीज़ दिखाएंगे। इन दोनों को मेन चीज़ आपका यही दोनों है, एनर्जी क्राइसिस दिखाना है, this is step number 1। Step number 2 prospect दिखाना है। स्टेप नंबर 3 कि आपने इस डायरेक्शन में क्या-क्या काम किए हैं। So this should be your structure. सबसे पहले आप एनर्जी क्राइसिस को डिटेल में बता दीजिए as part of introduction. Introduction में आप एनर्जी क्राइसिस को दिखाएंगे, ठीक है। फिर आप बॉडी में आ जाएंगे और वहाँ पर प्रॉस्पेक्ट्स के बारे में बताना शुरू कर देंगे, और फिर अल्टीमेटली जो स्कीम्स या जो भी प्रोग्राम्स या जो भी डेवलपमेंट्स इंडिया ने किए हैं उनके बारे में आप बता देंगे। क्लियर हो गया? So this should be the structure for this question. Now the next thing, question number 2 आ जाता है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है कि distinguish the geographical aspect of north west lava plateau, यानी कि एक तरीके से आप डेक्कन बोल सकते हैं, this is Deccan प्लेटू, ठीक है। और दूसरा है Chota Nagpur plateau of peninsular India. तो यहाँ पर देखिए सिंपल, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। This is physiography, this is physiography of India, ठीक है। और इस फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया से ही आपको स्टार्ट करनी है। जो भी 5-6 चीज़ें फिजियोग्राफी में डिवाइड की गई हैं उनके बारे में आप बताइए। ये आपका स्टेप नंबर 1 हो जाएगा। स्टेप नंबर 2 में आप आ जाएंगे तो आप बता देंगे कि नॉर्थ वेस्टर्न लावा प्लेटू की क्या ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट्स हैं, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट लावा। फिर उसके बाद से या डेक्कन भी आप इसको सिंपली लिख सकते हैं। यहाँ पर आप बता दीजिएगा जितनी भी चीज़ें हैं, ठीक है। थर्ड थिंग, फिर उसके बाद से आप आ जाएंगे छोटा नागपुर प्लेटू के बारे में, आप प्रॉस्पेक्ट्स वगैरह के बारे में बता देंगे। That's it. So this is the, this should be the content what we can follow. Source क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन के लिए? सोर्स आप सीधे सीधे माजिद हुसैन बुक को फॉलो कर सकते हैं अगर आप इस तरीके के क्वेश्चन में कंफर्टेबल नहीं है तो। Otherwise our videos are also self sufficient for this, uh, question because we have discussed this in a very, uh, deep discussion manner, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि डिस्कस, uh, नहीं, explain the contemporary agricultural scenario in the context of rapid urbanisation in India. देखिए क्या कह रहा है, एग्रीकल्चरल सिनेरियो को दिखाना है यानी कि रूरल इलाके के बारे में बात हो रही है, अर्बनाइजेशन के बारे में बताना है यानी कि अर्बन इलाके के बारे में बात हो रही है। तो आपको तुरंत के तुरंत ये ग्राफ तुरंत दिमाग में आ जाना चाहिए कि this is the urban area and this is the centrality of the urban area. ये मान लेते हैं कि अर्बन एरिया है और वहीं दूसरे साइड में यहाँ पर मान लेते हैं कि ये रूरल एरिया है और रूरल एरिया की भी अपनी कुछ रेंज होगी, कुछ सेंट्रलिटी होगी। तो बीच में जो ये एरिया आएगा ये एक एरिया ऐसा होगा जहाँ पर रूरल कल्चर होगा लेकिन यहाँ पर अर्बन एक्टिविटीज़ होंगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशन हो जाएगी। एग्रीकल्चर यहाँ पर भी होगा लेकिन वो हॉर्टिकल्चर या फिर कह लीजिए कि कैश क्रॉप टाइप का होगा क्योंकि ये लोग डायरेक्टली अर्बन एरिया से लिंक है and they can obviously sell their produce directly to the urban area and get monetary benefit from there. So this should be एक ये पॉइंट आपके, ये डायमेंशन हमेशा आपके दिमाग में होना चाहिए।
जो मेन चीज़ यहाँ पर है कि आपको एग्जामिन करना है कंटेम्प्रेरी जो एग्रीकल्चरल सिनेरियो चल रहा है। अब देखिए एग्रीकल्चरल सिनेरियो कई तरीके के होते हैं। एक होता है जो सबसिस्टेंस टाइप की होती है, ये जो सबसिस्टेंस होती है वो कहीं से भी अर्बनाइजेशन नहीं हो पाता है। This is traditional rural culture. दूसरी जो होती है वो कॉमर्शियल सेंस में हो जाती है, और ये जो कॉमर्शियल होती है उसमें कई टाइप हो जाते हैं। जैसे एक होता है जिसे हम लोग बोलते हैं इंटेंसिव कल्टीवेशन, इंटेंसिव कल्टीवेशन या फिर हॉर्टिकल्चर आ जाती है, फ्लोरिकल्चर आ जाती है, ठीक है, ओलेरीकल्चर आ जाती है। तो ये सब जितने कल्चर कल्चर हैं सबके सबको आप हॉर्टिकल्चर या फिर कैश क्रॉप में रख सकते हैं, ठीक है। ये सब सब चीज़ें हैं, ये कहीं ना कहीं अपनी जो रैपिड अर्बनाइजेशन वाली जो भावना है उसको लेकर के आते हैं। तो इनके बारे में आप एक्सप्लेन करेंगे, फिर आप इस फिगर को एक्सप्लेन करेंगे, अल्टीमेटली आपका क्वेश्चन ये कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर? इसके अलावा आप यहाँ पर कुछ मॉडल्स का भी जिक्र कर सकते हैं, ठीक है, अर्बनाइजेशन को लेकर के आप लिंक कर सकते हैं। जैसे आप क्या बता सकते हैं, आप यहाँ पर वॉन थ्यूनन की थ्योरी को बता सकते हैं। This is von Thunen. यहाँ पर आप बताएंगे the location which is at the periphery of the urban area, obviously it will face higher rent than rural area, and that is why they need to either work more or they need to shift their work to a new work which is, uh, attracting more monetary benefit, ताकि वो लोग रेंट वगैरह को दे सकते हैं। यहाँ पर जो है वो वॉन थ्यूनन की थ्योरी काम में आ जाएगी। इसके अलावा विटलेसे की थ्योरी को भी आप जो है लिंक कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने भी जो होता है एग्रीकल्चरल रीजनलाइजेशन के बारे में बात किया हुआ था, तो ये समहाउ ये भी लिंक हो जाएगा हमारे इस, अम, एग्रीकल्चरल सिनेरियो को अर्बनाइजेशन से जोड़ते हुए। So this should be the main structure for this question, और अल्टीमेटली इसको आप लिख लिख लेंगे, कंटेंट इनरिच कर देंगे, अल्टीमेटली आपका आंसर प्रिपेयर हो गया। Clear? Now the next question, next question कहता है assess the suitability of SEZs for the sustainable economic development in India. देखेंगे तो आप ये कहेंगे यार ये तो इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, यहाँ पर geography क्या लिखा जाए, तो लिखना है। ये सब क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही जनरल क्वेश्चन होते हैं, देख करके लगेगा जैसे अभी वाटर मैनेजमेंट बोर्ड वाला था वो पूरा पॉलिटी का क्वेश्चन है, but still asked in this, uh, geography optional. So you need to prepare yourself for all the kind of questions, ठीक है, इन द geography optional. तो इसमें जितने भी आपके मॉडल्स वगैरह हैं उसको आप बेटर तरीके से, जितना बेहतर तरीके से या समझ सकते हैं, जितना बेटर तरीके से उसे रिलेट कर सकते हैं, ट्राई टू लर्न दिस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, suitability of S E Z in the sustainable economic development. Question में मुझे दिख रहा है कि we have to link S E Zs with the sustainable economic development. Structure क्या होना चाहिए? स्ट्रक्चर में कुछ नहीं, सिंपली आप दिखाएंगे the economic Economic prospects in the country, ठीक है, in the country and role of, and role of special economic zone, ठीक है। यहाँ पर बता दीजिएगा कि एस ई जेड का क्या रोल होता है, like, uh, it is a kind of a region where the tax are minimised, custom नहीं लगता है। फिर उसके बाद से ये एक, uh, वर्ल्ड मार्केट के तरीके से होती है, वर्ल्ड प्लेयर्स आकर के यहाँ पर ड्यूटी फ्री ट्रेड कर सकते हैं या फिर बहुत ही मिनिमम लेवल पे ट्रेड कर सकते हैं। ऑल्दो ये इंडिया के अंदर ही होता है, but it is assumed as a foreign territory only for the trade perspective to give the benefits of the tax, ठीक है। तो इन चीज़ों के बारे में आप यहाँ पर बता देंगे। फिर आप बताएँगे कि how this is and, uh, how this can be a useful concept for this economic development. तो यहाँ पर आप अगर ट्रेड थ्योरीज को इंक्लूड कर सकें तो कर सकते हैं। अब इस ट्रेड थ्योरी में जैसे रिकार्डो की थ्योरी को आप लिख सकते हैं, ठीक है। रिकार्डो की थ्योरी काफ़ी अच्छी थ्योरी और, uh, वी कैन से कि ये एक ऐसी थ्योरी रहेगी जो कि आपको, uh, एक तरीके से सेटिस्फाई कर रही होगी, ठीक है। तो ये एक रिकार्डो थ्योरी आप यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ ट्रेड। इसके अलावा रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में भी आप बात कर सकते हैं, रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन, और ये इस रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में आप इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का भी जिक्र कर दीजिएगा ताकि एटलीस्ट एक इंटरनेशनल ट्रेड का सिनेरियो बन जाए, ठीक है। बाकी फिर आ जाएँगे अपने सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे कि सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होता है, ठीक है, और अल्टीमेटली लिंक कर देंगे, बस काम खत्म हो गया। इस लिंक को करने में रोज ये जो रिकार्डो की थ्योरी है वो कहीं ना कहीं आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी, because this is a theory which is actually explaining how the world can grow together, एक साथ कैसे ग्रुप, एक साथ कैसे कर सकता है ग्रो। बाकी अगर आप किसी केस स्टडी वगैरह के बारे में अगर आपको पता हो तो obviously you can use the case study. अब जैसे केस स्टडी के नाम पे आई वुड से कि you can, uh, use, uh, some of the important question, uh, some of the important locations, जैसे कि केरला के कोच्चि के बारे में आप लिख सकते हैं या फिर वाइजैग के बारे में लिख सकते हो। ये सब ऐसे एरियाज हो जाएँगे जहाँ पर आप एस ई ज़ीज़ का डेवलपमेंट करके इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी दिखा सकते हैं। तो this, this should be the structure for this question. तो keep in mind we can integrate few things. First is the model जो कि हम लोगों ने ट्रेड थ्योरी रिकार्डो के माध्यम से किया। Second is the flow chart जो कि हम लोगों ने यहाँ पर एज सच नहीं किया है, या फिर अगर आप करना चाहें तो फ्लो चार्ट आप इनका बना सकते हैं रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन का। Third thing case study. So this should be the structure and these are some of the inputs that, uh, That can transform your general answer to a geography optional answer. Clear हो गया ना? हम लोग आ गए अपने क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट ए कहता है examine the ongoing process of agricultural diversification and its implication for the food security in India. Again देखिए, ये भी यूएन की एक रिपोर्ट आई थी और उसी रिपोर्ट के बेसिस पर ये क्वेश्चन बनाया गया। इसके अलावा अगर आपने योजना और कुरुक्षेत्र को पढ़ा है तो डायरेक्टली इस पर आर्टिकल्स आते रहते हैं। So you can directly use these sources in writing these questions. तो इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं योजना इन कुरुक्षेत्र के आर्टिकल टू आर्टिकल आपको पढ़ना। बारह मैगजीन होती हैं, मुश्किल से एक मैगजीन पढ़ने में आपको सात से आठ घंटे लगेंगे। So I would recommend you to at least go through with any of the magazine, इधर योजना और कुरुक्षेत्र, और अगर आपको टाइम मिलता है तो आप दोनों पढ़ लीजिए। It will not only help you in optional but also help in essays also. और इनफैक्ट ये ऐसे ऐसे होते हैं जो आप डायरेक्टली, डायरेक्टली आप जो है, आ, मतलब इनका यूज़ कर सकते हैं अपने एसे में। याद भी करके आएंगे तो रट्टा मार करके भी वहाँ पर लिख सकते हैं। Okay, so we were one second, we were discussing this diversification. अब देखिए आपका क्वेश्चन ये है, मतलब कि ये जो क्वेश्चन है वो डाइवर्सिफिकेशन को लेकर के है और फूड सिक्योरिटी को लिंक करना है। तो अब एग्रीकल्चरल डाइवर्सिटी के बारे में जब आप आ जाएंगे, सो डाइवर्सिटी के नाम पर देखिए we have subsistence, ठीक है, सबसिस्टेंस है, we have intense, we have horticulture, ठीक है। सो ये मेन चीज़ होती है। लेकिन इन सब चीज़ों में आप ये दिखाएंगे कि आखिर में फूड सीरियल के फॉर्मेट में या फिर कह लीजिए कि जो कंज्यूम करने के लिए यूज़ होता है वो कितना यूज़ होता है और इस कंजम्पशन का हम लोग कितना एक्सपोर्ट कर देते हैं और कितना हम लोग अपने पास सेल्फ यूज़ के लिए रखते हैं या फिर इंपोर्ट करके अपने आइटम को बढ़ाते हैं। This is ultimately going to be used for food security measure. इस फ्यूज फूड सिक्योरिटी का जैसे ही नाम आएगा, आप यहाँ पर पॉपुलेशन को लिंक करते हुए, हाई पॉपुलेशन ऑफ इंडिया को लिंक करते हुए माल्थस की थ्योरी को आप यहाँ पर इंटीग्रेट कर सकते हैं, नो डाउट अबाउट it. इसके अलावा फूड सिक्योरिटी का जहाँ पर भी जिक्र मिल जाए आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, because this is again a dimension जो कि आपको एक्स्ट्रा मार्क्स फेच कराएगा, ठीक है। बाकी इस डाइवर्सिफिकेशन के बारे में आपको बताना है कि आखिर में कौन-कौन से डाइवर्सिफिकेशन टेक्निक्स लिए जा रहे हैं, क्या-क्या किया जा रहा है जिसके बेसिस पे हम इस फूड सिक्योरिटी मेजर को कर सकते हैं। अब इस डाइवर्सिफिकेशन में देखिए दो तरीके से आप कर सकते हैं। एक है जो बिहेवियरल या फिर कह लीजिए टेक्निकल चेंजेस किए जा रहे हैं, और दूसरा है जो रॉ मटेरियल में चेंजेस किए जा रहे हैं। अब रॉ मटेरियल में जैसे हाई यील्ड वैरायटी सीड्स हो गए, या फिर जो है आपका इरिगेशन टेक्निक्स हो गया, या फिर फर्टिलाइज़र वगैरह में जो डेवलपमेंट्स किए जा रहे हैं, सब रॉ में चले जाएंगे। और बाकी जो टेक्निकल है उसमें जैसे आप इंश्योरेंस ले सकते हैं कि प्रधानमंत्री जो फसल बीमा योजना वगैरह हो गई। इसके अलावा आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि आप जिस तरीके से आप एक तरीके से ये कह लीजिए कि यूज़ करेंगे अपने what is that called loan amount को, ठीक है। Okay, so we were discussing uh, this question and uh, there was some calls, तो कीप that aside. तो हम लोग देख रहे थे यहाँ पर एस डी जीज़ के बारे में एक पॉइंट आप लिख सकते हैं। इसके अलावा माल्थस की थ्योरी को पॉपुलेशन के साथ में इस फूड सिक्योरिटी को लिंक करते हुए आप लिख सकते हैं। इसके अलावा अच्छा ओके, बाकी we have already discussed all the things, so I guess we have sufficiently discussed this question. तो इसको आप लोग अब लिख सकते हैं। uh, इसका सिंपल स्ट्रक्चर बस यही होगा कि आपको शुरू में जो इंट्रोडक्शन होगा वो इंट्रोडक्शन आप फूड सिक्योरिटी को लेकर के दिखा सकते हैं फूड सिक्योरिटी के क्वेश्चन से, और फिर फूड सिक्योरिटी की क्या प्रॉब्लम्स हैं और उस प्रॉब्लम को कैसे इस एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन के थ्रू सॉल्व किया जा सकता है, एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन। और बाकी कहाँ कहाँ पर आपको मॉडल्स इंटीग्रेट करने हैं वो ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं। So that should be the structure for this question. Now next question आता है account for persisting negative trade balance of India. Again देखिए एक ट्रेड geography का या फिर इकोनॉमिक geography का एक क्वेश्चन आप बोल सकते हैं। यहाँ पर भी देखिए जब भी ट्रेड थ्योरी या कोई भी ट्रेड से रिलेटेड चीज़ आएगी तो वहाँ पर कुछ चीज़ों को आप इंटीग्रेट कर सकते हैं, जैसे रिसोर्स को इंटीग्रेट कर सकते हैं कि what kind of resource the country is having और द वर्ल्ड इज हैविंग, ठीक है। यहाँ पर इनफैक्ट आप एक वर्ल्ड मैप भी बना सकते हैं या फिर इंडिया का भी मैप बना सकते हैं। दूसरा इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में आप दिखा सकते हैं कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किस तरीके से किया जाता है, यहाँ पर भी आप एक वर्ल्ड मैप बना करके दिखा सकते हैं। तीसरा आप ट्रेड थ्योरीज लिख सकते हैं, जैसे कि रिकार्डो की थ्योरी हम लोगों ने अभी डिस्कस भी किया, तो ये थ्योरीज आप जो है लिख करके इनफैक्ट ये सारा कंटेंट आप लिख सकते हैं जब भी कभी ट्रेड रिलेटेड कोई बात आती है। तो क्वेश्चन है कि परसिस्टिंग निगेटिव ट्रेड, अब जैसे हमारे इंडिया का बाकी कंट्रीज़ के साथ में मोर देन हंड्रेड कंट्रीज़ के साथ में हमारा निगेटिव ट्रेड बैलेंस है, लेकिन हमारे लिए कोई ज़्यादा बहुत टेंशन की बात नहीं है कि निगेटिव ट्रेड बैलेंस है, because some of the resources we are not having in our country and that is why we have to obviously import it. But in return the country is not dealing with the exports of India. So इस वजह से क्या है कि हमारे निगेटिव है। लेकिन सबसे बड़ा जो रीज़न है वो है China. This is the disturbing element, because दिक्कत क्या है कि China is importing raw material and exporting manufactured goods, यानी कि आप ये बोल सकते हैं कि चाइना ने वैल्यू एडिशन करके हमें दे दिया, and that is why this is the most disturbing one.
तो इस वजह से यहाँ पर जो ये निगेटिव ट्रेड, अ, बैलेंस है वो हमारे लिए खतरे की घंटी है। तो इसके लिए आप सिंपली रिसोर्स के बारे में सबसे पहले बताइएगा कि the kind of resource we are having and the kind of resource they are having. कभी भी चाइना का नाम लिख करके नहीं लिखना है, आप एक वर्ल्ड कंट्री के माध्यम से लिख सकते हैं, because do not narrow the question. ठीक है, क्वेश्चन जब आपको ब्रॉड दिया गया है, वर्ल्ड के बेसिस पे ग्लोबल पर्सपेक्टिव से आपसे क्वेश्चन पूछा गया, तो आप भी ग्लोबल पर्सपेक्टिव से ही आंसर देंगे। यहाँ पर अगर आप चाहें तो डब्ल्यू टी ओ की नॉर्म्स वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मोड 1, मोड 2, मोड 3 अलग-अलग होते हैं ना, मोड 4 तक, तो उसको भी आप इंटीग्रेट कर सकते हैं। The kind of service led economy India is spreading, uh, as format of the trade, इसको भी आप दिखा सकते हैं। बाकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में आप दिखाइए और अल्टीमेटली थ्योरीज के बारे में दिखाइए। अब आ जाइए मेन मुद्दे पर कि निगेटिव ट्रेड क्या चीज़ है। तो निगेटिव ट्रेड बैलेंस के बारे में आप बताएँगे, स्टेटस बताना होगा। तो थोड़ी मोड़ी अगर कुछ कंट्रीज़ का अगर आपको नाम याद है जो कि इकोनॉमिक सर्वे में आप पढ़ते ही पढ़ते हैं, बस उसको आपको लिख देना है, that's all. जैसे चाइना के साथ में सबसे बड़ा हमारा ट्रेड डेफिसिट है, इराक के साथ में है, सऊदी अरेबिया के साथ में है। अब जितने ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं ऑब्वियसली उनके साथ में हमारा निगेटिव ट्रेड बैलेंस होगा ही होगा। सो ये एक आपका स्ट्रक्चर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो हर जगह कम से कम 2 से 3 मैप तो आप बना ही सकते हैं, बाकी आप थ्योरीज को भी लिख सकते हैं। So that should be, this should be the structure for this question. बाकी आप लिख करके ऑब्वियसली सेंड कर सकते हैं। Next part of the question is कि critically assess the vanishing ethnic linguistic plurality of India. अब देखिए ये है आपका कल्चरल geography का क्वेश्चन। इस कल्चरल geography में आपको ट्राइबल डाइवर्सिटी भी दिखानी रहेगी, रिलीजियस डाइवर्सिटी भी दिखानी रहेगी और लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी भी दिखानी रहेगी। But the main question here is regarding this linguistic diversity. जब भी आप इसका इंट्रोडक्शन लिखेंगे तो आप शुरू करेंगे पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography के कंसेप्ट से। तो पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography का जो कंसेप्ट है, जहां पर ये कल्चरल स्प्रेड के बारे में बात की गई है, जैसे हेरोडोटस ने बात किया था इस कल्चरल स्प्रेड के बारे में। इसके अलावा रिच, अ, और भी बाकी लोग जैसे रैटजिल वगैरह ने भी बात किया था, रैटजिल विडाल ने बात किया हुआ है, जैसे विडाल डेला ब्लाश, एलन सेम्पल ने बात किया हुआ है, हंटिंगटन ने बात किया हुआ है। तो इन लोगों का नाम लिखते हुए आप केवल और केवल एक बता देंगे कि this is the, um, spreading of the culture, ऐसे स्प्रेड ऑफ द कल्चर होता है और अल्टीमेटली एक प्लूरैलिटी आती है या फिर डाइवर्सिटी जो होती है वो इमर्ज हो जाती है विद इन द रीजन।
अब आप आ जाएंगे इंडिया के पर्सपेक्टिव में, मेन इंडिया के पर्सपेक्टिव में। आप यहाँ पर दिखाएंगे कि history, geography, economic activity has led India to have diversity in कहाँ कहाँ पर, religious diversity, linguistic diversity, cultural diversity, food diversity, flora and fauna diversity. तो हर तरीके की डाइवर्सिटी इंडिया में पाई जाती है। अब आप स्पेशली मतलब फोकस करते हुए लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी के बारे में बता देंगे कि कौन-कौन सी लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी है। ह्यूमन geography बाय माजिद हुसैन में एक चार्ट बना हुआ है regarding this linguistic diversity, and this chart is very very I would say precisely it has discussed the linguistic plurality of India and how it has, uh, emerged. So ये आप, uh, अगर आपके पास बुक हो तो obviously you can just refer to it. This is very well written and, um, a very attractive depiction of this for this question होगा। सो ये इस तरीके से आप स्ट्रक्चर अपना सकते हैं, काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल होगा और ये सारी चीज़ें आप इंक्लूड कर सकते हैं। ठीक है, आ जाते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे। This is the last question for today, question number 4। इसका पार्ट ए बोलता है examine the driving force of changing urban morphology of million plus cities of India. Million plus का मतलब क्या हो गया? मेट्रोपॉलिटन सिटी। तो मेट्रोपॉलिटन सिटीज केवल लिख दीजिए इसकी जगह पर। चेंजिंग अर्बन मॉर्फोलॉजी यानी कि मेट्रोपॉलिटन सिटी में अर्बन मॉर्फोलॉजी जो चेंज हो रही है उसके क्या-क्या ड्राइविंग फोर्सेज हैं। सो देखिए most of the driving force जो कंटेंट आपका रहेगा ऑब्वियसली वो इकोनॉमिक ही रहेगा, ठीक है, इकोनॉमिक ही रहेगा मेनली, या फिर कह ले सकते हैं यहाँ कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आप बोल सकते हैं, या फिर आप इंफ्रास्ट्रक्चर बोल सकते हैं, या फिर आप फैसिलिटीज़ बोल सकते हैं, या फिर आप कनेक्टिविटी बोल सकते हैं। सो कई सारे पैरामीटर्स होंगे जिसके बेसिस पे आप बोल सकते हैं कि ये एक ऐसा रीजन होगा जहां पर लोग आना चाहेंगे। अब आप आ जाइए अर्बन मॉर्फोलॉजी में। अब यहाँ पर क्या है कि, अ, जो सिटी का स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, तो स्ट्रक्चर ऑफ द सिटी, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, दो तरीके से, कॉन्सेंट्रिक सर्कल वाला, कॉन्सेंट्रिक सर्कल वाला और दूसरा सेक्टोरल मॉडल। क्या है ये, अर्बन मॉर्फोलॉजी ही तो है। तो ये दोनों के दोनों पैरामीटर को आप दिखाएंगे और कनेक्ट कर देंगे इस मेट्रोपॉलिटन प्रॉस्पेक्ट से। So these will be the driving force for the changing of urban morphology. यहां पर आपको हेल्प करेगा कुछ कुछ कंसेप्ट, जैसे प्रॉब्लम्स ऑफ अर्बनाइजेशन। इसको आप जब लिंक करेंगे तो अल्टीमेटली हमें कुछ मॉडल्स की ओर चले जाएंगे और हम लोगों को इस तरीके से इस मॉडल को डेवलप करना पड़ जाएगा। केस स्टडी के फॉर्मेट में दो केस स्टडी तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है लिखना आपके लिए। एक आप बढ़िया वाला लिखेंगे यानी कि चंडीगढ़ का नाम लिखेंगे, और एक आप घटिया वाला लिखेंगे यानी न्यू दिल्ली का नाम लिखेंगे।
ठीक है, इनफैक्ट अगर आप दूसरी केस स्टडी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं कि दिल्ली वर्सेस न्यू दिल्ली। तो दिल्ली पुराना था, न्यू दिल्ली नया डेवलप किया गया है और इस तरीके से दोनों में किस तरीके से कंजेशन को कम किया गया है। इनफैक्ट अगर आप दिल्ली को विजिट करिए और नॉर्थ दिल्ली मतलब न्यू दिल्ली को विजिट करिए, you will face the difference. एक तरफ सेंट्रल दिल्ली मिल जाएगा और एक तरफ वेस्ट दिल्ली मिल जाएगा और आपको बहुत ही क्लियरली एक डिफरेंस देखने को मिलेगा, the kind of congestion Delhi is having and, um, जो, uh, पुराना दिल्ली है, ओल्ड दिल्ली, वो जहाँ पर कंजेशन है and the kind of New Delhi has developed, दोनों में काफ़ी बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। तो this should be the structure, अब sorry this should be the content of the question. Structure क्या होगी? स्ट्रक्चर में सिंपल आप बताएंगे सबसे पहले मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ का मतलब क्या होता है, तो मेट्रोपॉलिटन सिटी दिखा देंगे। चाहे तो आप सिटी का क्लासिफिकेशन का आप एक फ्लो चार्ट बना सकते हैं, जैसे मेगालोपोलिस एंड कई तरीके के होते हैं ना, हाउस्टन ने जो क्लासिफिकेशन किया था उसके बारे में भी आप दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं, just a flow chart, nothing more. ठीक है, फिर आप बता देंगे मेट्रोपॉलिटन सिटी में प्रॉब्लम्स क्या होते हैं, because this will give you a flow in the question. ठीक है, अब आप जब फ्लो चार्ट के माध्यम से अगेन प्रॉब्लम्स को बता देंगे, टू द पॉइंट बताइएगा कि क्या-क्या प्रॉब्लम है। जैसे हम लोगों ने यहाँ पर देखा ना प्रॉब्लम्स के बारे में, one second, so why it is okay, one second, yes, तो यहाँ पर प्रॉब्लम्स स्ट्रेट फॉरवर्ड आप चीज़ों को बताते जाइए। अब आप बताइए as part of solution, as part of solution क्या-क्या हमारे पास मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस अवेलेबल हैं, तो मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस आप बता देंगे और आपका काम हो जाएगा ख़त्म। सो ये हो जाएगा structure and this is the content, बस लिख दीजिए, काम खत्म हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका emerging geopolitical scenario of Indian Ocean. बहुत ही आसान क्वेश्चन और इनफैक्ट दिखेगा आपको 2019 में भी आया था, 2018 में भी आया, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है। और ये रिपीटेड क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन है कि जो जिसका कंटेंट भी आपको बहुत ही ईजिली अवेलेबल है, वेब पे भी अवेलेबल है, माजिद हुसैन बुक भी अगर आप फॉलो करते होंगे तो वहाँ पर भी अवेलेबल है, खुल्लर बुक में भी अवेलेबल है। So you can get the answer for this question in any of the book because this is very simple question and it has become very, uh, famous question. So we are not going into it. Last question हमारा आ जाता है, give a critical account of region specific constraint of sustainable tourism. So क्या स्ट्रक्चर होगा? अगेन देखिए काफ़ी इजी क्वेश्चन है। सबसे पहले आप टूरिज्म के बारे में बताएंगे और टूरिज्म का प्रॉस्पेक्ट बताएंगे, तो ये दोनों चीज़ें बताएंगे प्रॉस्पेक्ट, क्योंकि आपको इंडियन पर्सपेक्टिव में बात करना और इंडिया का one of the largest, uh, contributor of the in the economy tourism ही है, तो आपको ये बताना होगा। Second part of the question में आएंगे, वहाँ पर है कि प्रॉब्लम्स ऑफ टूरिज्म के बारे में आप बताइए कि प्रॉब्लम्स ऑफ टूरिज्म क्या-क्या है। फिर आप बताइए सॉल्यूशन फॉर टूरिज्म, जो भी प्रॉब्लम है टूरिज्म की वो कैसे सॉल्व की जा सकती हैं। और लास्टली सस्टेनेबिलिटी ऑफ टूरिज्म।
क्लियर हो गया sustainability of tourism. In fact देखिए एक क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है ग्रीन टूरिज्म को लेकर के, हम लोगों ने आई गेस 2019 के पेपर में डिस्कस किया था green tourism, and the same question is this कि ग्रीन टूरिज्म, बस उस ग्रीन की जगह पर सस्टेनेबल टूरिज्म लिख दिया गया है। Content is same, structure is even the same, और एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि this is a kind of repeated question, अ, जो कि 2018 में आया था, फिर 2019 में भी आया था। सो, जो 2019 का क्वेश्चन अगर आप लोग ये होंगे तो आपको पता होगा कि इस क्वेश्चन को कैसे डील करना है। So this should be the structure, हालांकि डिस्कस भी कर लिया, बाकी कंटेंट आपको पता है। So that is for all for today, we have completed section A. बाकी आप लोग इसको करिएगा, इसके बारे में पढ़िए और इसके बारे में कोशिश करिए लिखने की answers. And you can, you can obviously write your question and send it on recognitionias@gmail.com for your, uh, for the evaluation and the feedback obviously. So that is the thing, that is, uh, everything for today. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन बी के डिस्कशन के साथ। Till then good bye and thank you so much.